Hello everyone, welcome back viewers. कैसे हो आप सब लोग गाइस? आज मैं आपके लिए एक और न्यू रीडिंग करने वाली हूँ और राइट now आपके पर्सन की Current Energy, उनकी फीलिंग्स, उनके इंटेंशन, चलिए चेक करते हैं। रीडिंग जनरल है व्यूअर्स, जितना भी आपसे रेजोनेट हो उसे क्लेम करिए, जो आपसे रेजोनेट ना हो उसे जाने दीजिएगा। रीडिंग को viewers Like Share n Subscribe करना बिल्कुल ना भूलिए अगर आपसे रेजोनेट करती है तो। ओके व्यूअर्स, तो चलिए सबसे पहले देखते हैं आपके पर्सन की राइट now की Current Energy क्या है। Okay, so please universe angels please बताएं, गाइड करें। राइट now मेरे Viewers के पर्सन की Current Energy क्या है वो हमें बताएं। Angels please guide us, please help us. Okay, 18 number का कार्ड आया है Viewers, एंजाइटी के साथ में। बॉटम से फर्स्ट चक्रा ही है जिसको क्लैरिफाई करता है। देखते हैं उनके मन में क्या कुछ चल रहा है आपको लेके। Please universe angels please guide करें, बताएं मेरे Viewers के पर्सन के मन में क्या कुछ चल रहा है, किस बात को लेके एंजाइटी है, प्लीज़ वो हमें बताएं। Okay, all that glitter and the faith. Okay, loyal heart bottom से भी थोड़ा सा कैमरा एडजस्ट कर दिए क्योंकि मुझे और भी कार्ड निकालने हैं आपके लिए। Okay okay viewers, so let's see आपके पर्सन के मन में आपको लेके ट्रू फीलिंग्स क्या हैं, चलिए देखते हैं। प्लीज़ यूनिवर्स एंजल्स प्लीज़ बताएं मेरे Viewers के पर्सन के मन में मेरे Viewers को लेके उनकी ट्रू फीलिंग्स बताएं। प्लीज़ गाइड करें universe. Okay, first card viewers हमारे पास आता है क्वीन ऑफ वैंड्स का, king of coin, two of cups and the viewers we have five of cups की एनर्जी है। ओके, बॉटम से death and the empress. Okay, I think viewers आपको सारे कार्ड नज़र आ रहे हैं। Aries, Leo, Sagittarius, Taurus, Virgo, Capricorn, Cancer, Scorpio, Pisces की एनर्जी यहाँ पर प्रोमिनेंट निकल के आई है। वृश्चिक राशि यहाँ पर प्रोमिनेंट है। ओके, तो ये कुछ राशियाँ व्यूअर्स जो यहाँ पे निकल के आई हैं। ओके व्यूअर्स, सो, uh, आपके पर्सन की Viewers देखो Current Energy ये दिखाती है, उनको, उनको किसी बात का रियलाइजेशन हो रहा है। उनके सामने Viewers जैसे परिस्थितियाँ बहुत ही नई तरीके से आ रही हैं, परिस्थितियाँ हैं, लोग हैं, आसपास का एटमॉस्फेयर है, ठीक है, हर चीज़ एक तरह से बिल्कुल ही इस तरह से आ रही है कि इनके हर एक कॉन्सेप्शन को ब्रेक कर रही है, हर एक थिंकिंग को यहाँ पे मुझे ब्रेक करती हुई नज़र आ रही है। आपके पर्सन Viewers ऐसे पर्सन हो सकते हैं कहते हैं ना, जो सादगी को नहीं ग्लैमर को ज़्यादा पसंद करते होंगे। मतलब कि बहुत ही अगर कोई सादा सादा सा इंसान है, बहुत ही सादा रहने वाला, बहुत ही नॉर्मल सी लाइफस्टाइल, सोशल मीडिया पे ज़्यादा एक्टिव नहीं होना, ठीक है, या फिर वैसा सब कुछ ना करके दिखा पाना जैसे कि आजकल लोग करते हैं, ठीक है, आप समझ रहे हो ना मेरी बात को, जो कि चकाचौंध से दूर बहुत ही सादगी से भरा हुआ जीवन, सादगी से रहना, सादगी से खाना, मतलब बहुत ही अच्छा सा, मतलब कहते हैं ना एक तरह से सात्विक जीवन जीना, आप एक ऐसे लोग हो सकते हो। या फिर मैं यहाँ पे व्यूअर्स ये देख पा रही हूँ कि कहीं ना कहीं आपके पर्सन की अगर ये डिज़ायर रही है कि वो कुछ ऐसे लोगों की तरफ अट्रैक्ट हो जो कि बहुत ज़्यादा मतलब वेस्टर्न स्टाइल को अपनाना या फिर बहुत ज़्यादा मतलब आ, जो बोल्डनेस को रिप्रेजेंट करना, ठीक है, बोल्डनेस मतलब आप समझ सकते हो ना, मतलब कि जो कि जिसकी तरफ हर कोई अट्रैक्ट होना चाहे, जिसकी तरफ हर कोई जुड़ना चाहे, वही अपने लाइफस्टाइल में पर्सन ऐसा हो कि जो उनकी सारी की सारी नीड्स को पूरा कर सके। लेकिन यहाँ पे देख रहे हैं जो इनका परसेप्शन था अपने अपने पार्टनर को लेके कि ठीक है मेरा पार्टनर ऐसा होना चाहिए, वो इस तरह से हो, चकाचौंध वाला हो, ग्लैमरस हो, उसके साथ में मैं जुड़ूंगा या जुड़ूंगी, समथिंग लाइक कुछ ऐसा हो सकता है। तो मैं ये देख रही हूँ व्यूअर्स कि अगर ये ऐसा कुछ कर रहे थे अपनी लाइफ में तो यहाँ इनकी लाइफ में वो सब चीज़ें एक तरह से अगर देखा जाए ब्रेक हो गई हैं, पैटर्न ब्रेक हो गया, क्योंकि इन्होंने लोगों को पहचानने में गलती कर दी। क्योंकि जब ग्लैमर वर्ल्ड होता है ना, वो एक तरह से अगर देखा जाए कि असलियत किसी की क्या है, वो उसका कैरेक्टर क्या है, वो किस तरह का नेचर रखता है, वो क्या कर सकता है अपनी लाइफ में, वो क्या कंपैटिबल पार्टनर है या नहीं है, ठीक है, उसको पहचानने में इस पर्सन ने गलती करी है व्यूवर्स, क्योंकि ये चीज़ें रिवील हो रही है स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। अब मैं व्यूवर्स आपको लेके देख रही हूँ, आप देखो कितनी खूबसूरत एनर्जी आई है आपकी कैंपस की, जो मैं बात कर रही थी, बहुत ही सादगी से भरा हुआ जीवन, नेचर के करीब, दिल के करीब, पूजा पाठ, स्पिरिचुअल वर्ल्ड, ठीक है, बहुत ही नॉर्मल सी लाइफस्टाइल, ठीक है, एक तरह से जैसे कहते हैं ना हम आज्ञाकारी इंसान होना, कि हाँ भाई हर एक की बात मानना, हर एक को खुश रखना, हर एक के लिए करना, प्यार देना, मतलब लोगों को देने वाली एनर्जी, गिवर हो आप लोग, ना कि टेकर, ठीक है। आप लोग देते हो, बस बदले में आपको क्या चाहिए, रिस्पेक्ट चाहिए, प्यार चाहिए, अपनापन सा फील हो, आपको सराहा जाए, बस आपको इतना चाहिए, आपको बहुत ज़्यादा कुछ नहीं चाहिए अपनी लाइफ के अंदर। आप सिर्फ अपनी मेहनत के बल पे ही कहीं ना कहीं चाहते हैं जो आप एटलीस्ट दे रहे हो उसके बाद में आप तो थोड़ा सा मिले, आप दूसरों को खुश देख के भी खुश हो जाते हो, कहते हैं ना, आपको बस अगर आपकी मेहनत किसी और के ऊपर काम कर रही है और वो अपनी ज़िंदगी में खुश है तो आपको उससे भी खुशी मिलती है। जिस काइंड ऐसी एनर्जी गाइस मुझे यहाँ पे नज़र आती है।
आपको ये फ़र्क नहीं पड़ता कि आपको वो कुछ दे रहे हैं रिटर्न में या नहीं दे रहे हैं, ज़्यादा इससे फ़र्क नहीं पड़ता। आपको सिर्फ वो आपके आसपास रहें इतना ही आपको काफ़ी रहता है, ठीक है। आपके आसपास रहें, गैदर रहें, आपसे कनेक्टेड रहें, बातचीत वगैरह होती रहे, कुछ ऐसा आपका एक नेचर मुझे यहाँ पे नज़र आ रहा है। बहुत ही बहुत ही प्यारा सा, बहुत ही मासूम सा नेचर है। इसको ये नेचर ऐसा है जो कहीं ना कहीं मतलब हर एक के दिल को छू जाता है। आप एक ऐसे पर्सन हो जो कि बिन कहे बहुत कुछ करते हो। और व्यूअर्स मुझे ऐसा नज़र आ रहा है कि कहीं ना कहीं ये जो पर्सन है ये इस नेचर को, ये इस पर्सन को खो चुकी हैं। और ये खोने का मतलब इनको एहसास भी हो रहा है। अगर खोया नहीं है तो खोने का एहसास भी व्यूअर्स इस पर्सन को मुझे होता हुआ यहाँ पे नज़र आ रहा है, क्योंकि इस पर्सन के सामने हो सकता है व्यूअर्स कि किसी ऐसे पर्सन से कनेक्टेड हो जो मैंने आपको बताया कि बहुत ज़्यादा फंकी स्टाइल में रहने वाला, ठीक है। तो ये कहते हैं ना, जो चीज़ आपको ज़्यादा अट्रैक्ट करे, जिस पे ग्लिटर वगैरह लगे हों, जिस पे मतलब कहते हैं ना आजकल लोग अगर देखा जाए सस्ती सी चीज़ को भी वो आ, मतलब अच्छे से रैप पैकिंग वगैरह करके सोल सेल कर देते हैं, सेलर वगैरह भी, है ना, ऐसा होता है। लेकिन अंदर निकलता है क्या, कुछ नहीं, वो चार दिन नहीं चलती चीज़, वो ख़राब हो जाती है। लेकिन जो कहते हैं ना मेड इन इंडिया लोगे तो बहुत अच्छी चलेगी, और मेड इन चाइना लोगे जो कि बहुत ज़्यादा आपको लगती है यार बड़ा अच्छा है, बाहर से है, फ़ॉरेन से है, और वो चीज़ दो दिन नहीं चलती, ख़त्म हो जाती है। तो वही इनके साथ में हुआ है। मेरे एग्जाम्पल बहुत अजीब हो सकते हैं, लेकिन मैं सिर्फ आपको मतलब वो एनर्जी को फील करवाना चाहती हूँ जो इस पर्सन के साथ में हुआ है। इस पर्सन ने व्यूअर्स किसी ऐसे पर्सन के साथ में रिश्ता बनाया जो कि ऐसा ही था, मेड इन चाइना टाइप कह सकते हो कि भाई वो देखने में तो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव था, देखने में तो बहुत ज़्यादा अच्छा लग रही थी या लग रहा था, लेकिन वो कंपैटिबल मैच नहीं था as a partner, as a person, as a well wisher, as a care वो नहीं करने वाला था, ठीक है, ये नहीं करने वाली थी। तो एक तरह से अगर देखा जाए व्यूअर्स यहाँ पे रियलिटी सामने आई है, ठीक है, रियलिटी जो इन्होंने ड्रीम सजाए थे, हो सकता है उस पर्सन के साथ में वो यहाँ पे मुझे नज़र आ रहा है कि भाई ब्रेक हुए हैं, टूटे हैं, और इनको यथार्थ से कहते हैं, एक रियलिटी से इनको आमना सामना इनका हुआ है। इनको समझ में आ गया कि हर चमकने वाली चीज़ सोना नहीं होती, पीतल भी हो सकती है। और ये पीतल भी क्या, आजकल तो लोग वो प्लास्टिक के ऊपर भी पीतल वाली पॉलिश करके बेच देते हैं, ठीक है। तो व्यूअर्स यहाँ पे मैं वही देख रही हूँ कि इनको लग, इनको समझ में आ गया है कि हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती, और जिसको हम पीतल समझ के छोड़ आए वो सोना था, खरा सोना, वो ओल्ड था, ओल्ड इज़ गोल्ड था, लेकिन वो परफेक्ट था, ठीक है। वो कहते हैं ना, चाहे आप कितना ही लाइफ में आगे बढ़ जाओ, लेकिन आपको बेसिक से जुड़ना पड़ता है। आपको कोई ना कोई अपनी लाइफ में ऐसा चाहिए ही होता है जो आपको समझे, आपको सपोर्ट दे, आपको प्यार करे। एक लॉयल हार्ट की एनर्जी गाइस ऐसे ही नहीं आई है आपके लिए यहाँ पे, देख रहे हो। लॉयल आप लोग, हो सकता है कि आप लोग पार्टनर भी हो, पर स्टिल इस पर्सन ने, मतलब आप लोग पार्टनर बने हो, लेकिन इस पर्सन ने भी बस उस पर्सन के चक्कर में आके आपको यहाँ पे छोड़ दिया हो। तो ये ऐसे एनर्जी गाइस मुझे यहाँ पे नज़र आ रही है कि इस पर्सन को लग रहा है कि शायद समवेयर व्यूअर्स ये ये भी सोच रहे हैं कि यार शायद मेरे भाग्य में नहीं था ये सब कुछ, या मेरे भाग्य में होना लिखा था, ये ठोकरें खाने लिखी थी, ये लॉस लिखा था मेरे भाग्य में, क्योंकि लॉस ऑलरेडी ये फील कर रहे हैं व्यूअर्स। देख रहे हो ना, यहाँ पे बिजली गिर गई है इनके ऊपर, ऐसा फील हो रहा है जैसे कि अब डेथ आ गया, हरमिट आ गया। यहाँ पे रियलाइजेशन हो गया व्यूअर्स इस पर्सन को कि कहीं ना कहीं इन्होंने अपनी लाइफ लाइफ में बहुत ही गलत निर्णय लिए हैं, बहुत ही गलत तरीके से अपनी लाइफ को इन्होंने रन किया है और इनको सोच समझ के निर्णय लेने चाहिए थे, रुक जाना चाहिए था, ठहर जाना चाहिए था, समझना चाहिए था आप इनके लिए वो पर्सन हो जो इनके लिए कंपैटिबल पार्टनर हो। हो सकता है आपने इस पर्सन को मे बी परिवार के थ्रू हो सकता है मनाने की या समझाने की कोशिश की, उस पर्सन ने नहीं समझा क्योंकि इनको इनको वो चकाचौंध बहुत अच्छी लग रही थी, है ना। तो बस यहाँ पे मैं देख पा रही हूँ कि इनको अब समझ में आ गया है कि हर चमकती चीज़ सोना नहीं होती और इसीलिए इनको आपकी वैल्यू आज समझ में आ रही है। ये पर्सन व्यूअर्स यहाँ पे आज मुझे फियर में भी नज़र आ रहे हैं कि क्या ये आपको फिर से वापस हासिल कर पाएंगे, क्या आप इनकी लाइफ में फिर से आ पाओगे, क्या इनकी लाइफ स्टाइल फिर से ठीक हो पाएगी, क्या आपका रिश्ता फिर से इनके साथ में ठीक हो पाएगा। अगर देखा जाए व्यूअर्स आपके पर्स, आप एक ऐसे पर्सन हो सकते हो जो अपनी बॉडी पे हो सकता है ज़्यादा वर्क ना करता हो, मे बी बहुत ज़्यादा अपने आप को सजा धजा के रखना, या फिर जैसे कि आजकल होता है ना, अगर बॉयज़ की अगर हम बात करें वो भी अपने ऊपर बहुत ज़्यादा एक्सपेंस करते हैं, खर्चा करते हैं कि वेस्टर्न स्टाइल पूरा एक फंकी जो होता है हेयर स्टाइल और शेप वगैरह जो करेंगे बहुत अपना उससे करते हैं, और जिम वगैरह जाना बहुत अच्छे से करना, अपने आप को मेंटेन करना, बहुत ज़्यादा अपने आप को टिप टॉप रखना, जैसे आजकल होता है ना लड़के वैसा। तो मैं व्यूअर्स यहाँ पे देख रही हूँ कि हो सकता है आप वैसा ना रखते हो और इस पर्सन को वैसा ही चीज़ें पसंद आती हो, ठीक है। तो यहाँ पे मैं देख रही हूँ व्यूअर्स कि इस पर्सन का देखो किसकी तरफ अट्रैक्शन हो रहा है, जो बिल्कुल अपोजिट है इसके, ठीक है। ये पर्सन आज उसी को पाने की ख्वाहिश रख रहा है जो बिल्कुल इसके अपोजिट है और ये उसे खो चुका है, उसे लॉस कर चुका जस्ट बिकॉज कि वो दिखने में अच्छा नहीं था, या वो बहुत ज़्यादा वियर्ड लगता था, या फिर वो बहुत ही नॉर्मल सी लाइफस्टाइल को जीता था, ठीक है, या जीती थी, जैसा भी कह सकते हो आप व्यूअर्स। जैसे होता है ना आजकल, जैसे कि मैं खुद की अगर बात करूँ अपनी लाइफस्टाइल में देखती हूँ मैं कि आजकल कुछ लोग अभी भी वही ओल्ड पैटर्न को, जो इंडियन स्टाइल है, इंडियन पहनावा है, उसको फॉलो करते हैं, ठीक है। और कुछ लोग बिल्कुल ही वेस्टर्न हो गए हैं कि हर चीज़ में उनको हर चीज़ में वेस्टर्न चाहिए होता है, ठीक है। तो व्यूअर्स यहाँ पे वही देख रही हूँ कि आप दोनों में अगर कोई भी सिंक्रोनाइजेशन नहीं है, पर स्टिल ये पर्सन व्यूअर्स आपको काफ़ी ज़्यादा मिस कर रहे हैं जस्ट बिकॉज योर नेचर, क्योंकि आपका नेचर ऐसा है जिसको जिसकी वैल्यू है, जिसकी अपनी अलग ही वैल्यू है। वो नेचर चाहे इंसान कितना ही मॉडर्न हो जाए उसमें वो वैल्यू नहीं मिल सकती उसको, ठीक है। तो यहाँ पे इसीलिए इस पर्सन को मैं फियर में देख रही हूँ व्यूअर्स। ऑलरेडी ये पर्सन इस बात को लेके फियर में है, क्या इन्होंने जो खोया है क्या वो उनको वापस मिलेगा, क्या भाग्य इनको वापस दिलाएगा, क्या आप इनके भाग्य में हो, अगर हो तो उनको मिल जाओगे, अगर नहीं तो नहीं मिलोगे। इनको ऐसा डर लग रहा है। क्या ये भाग्य से फाइट कर सकते हैं, क्या ये अपने भाग्य से लड़ पाएंगे, क्योंकि इन्होंने कहीं ना कहीं अपने भाग्य को खुद ही तहस नहस कर दिया है। तो ये एनर्जी गाइस मुझे आज आपके पर्सन की नज़र आ रही है, बहुत ही ज़्यादा एक ऐसे रियलिटी फैक्ट को दिखाती है जो अक्सर लोग इग्नोर कर देते हैं जब रिश्ते बनाने जाते हैं या रिश्तों में कनेक्ट होते हैं। हो सकता है आप लोग ऐसे हस्बैंड वाइफ हो जो कि हस्बैंड वाइफ भी हो सकते हो, जैसे कि जिसकी ट्रेडिशनल शादी हुई हो, मतलब पेरेंट्स की मर्जी से हुई हो, लेकिन आफ्टर सम टाइम इस पर्सन को कोई और मिला तो ये किसी और से कनेक्ट हो गए, क्योंकि आप आप अपनी लाइफस्टाइल को बहुत ही नॉर्मल वे में जी रहे होंगे, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। क्योंकि मैं देख रही हूँ व्यूअर्स कि आपका लाइफस्टाइल बहुत ही नॉर्मल, बहुत ही सिंपल है और इस पर्सन को ये चीज़ें समझ में नहीं आती थी, लेकिन अब समझ में आ रही है। वैल्यू अब ये कर रहे हैं, क्योंकि कहते हैं ना, चेहरे पे चेहरा लगाने लगाने से सीरत नहीं बदल जाती है, ठीक है। तो यहाँ पे वो चेहरे उतर के सामने आए हैं व्यूअर्स, उन लोगों के भी जिन लोगों से आपके पर्सन कनेक्टेड थे और आपकी भी। तो उन्होंने जब देखा व्यूअर्स की रियलिटी क्या है, तो इनको कहीं ना कहीं बहुत अफसोस हो रहा है कि इन्होंने क्या पाया और क्या खो दिया। तो बहुत ज़्यादा यहाँ पे परेशान देख रही हूँ मैं आपके पर्सन को व्यूअर्स, चिंता में देख रही हूँ कि यार ये मैंने क्या चूज़ कर लिया, मैं कहाँ पहुँच गया, ये कहाँ पहुँच गई, किसके साथ आ गई। क्योंकि जो इंसान हो सकता है व्यूअर्स, देखो एक बात और कही जाती है रिलेशनशिप में अक्सर, और ये होती भी है कि एक्चुअली मेरा आज गला थोड़ा सा ख़राब है, कहते हैं ना फर्स्ट इंप्रेशन में जब तक आप किसी के साथ में नहीं रहते हो आपको किसी का नेचर समझ में नहीं आता है, क्योंकि जब किसी के साथ में रहने लगते हो तो उसकी अच्छाई और बुराई सब दिखने लगती है, है ना। दूर से हर चीज़ अच्छी लगती है, दूर से कभी-कभी मिलना, कभी-कभी कनेक्ट होना, कभी-कभी बात करना, तो ये अच्छा लगता है, क्योंकि इंसान अपना एक अच्छा ही पॉइंट ऑफ व्यू दूसरे को दिखाता है। लेकिन जब साथ में रहने लगते हो तो समझ में आता है यार इस पर्सन में अच्छाई क्या है और बुराई क्या है। फिर कहीं ना कहीं अच्छाई से ज़्यादा बुराइयाँ नज़र आने लगती हैं, क्योंकि पहले जो इंसान दिखाता था वो ओवर दूर से दिखाता था, है ना। फिर बाद में जब साथ में रहने लगती है तो वो दिखावा रह जाता है, ख़त्म हो जाता है, फिर वो रियलिटी सामने आने लगती है। तो इस पर्सन के साथ में भी ऐसा ही हुआ है। अगर ये किसी के साथ में जाके इस तरह से रिलेशनशिप में थे तो इनको भी उसकी रियलिटी समझ में आने लगी है, और इसीलिए वो आपको उसके साथ में कंपेयर करके तो अपने भाग्य को यहाँ पे कहीं ना कहीं देख रहे हैं कि इन्होंने खुद ही ठोकर मार ली, तो रियलिटी यहाँ पे सामने आई है। ओके, देखते हैं आपको लेके और क्या है इस पर्सन के मन में। पोस्टपोनमेंट, फ्लावरिंग, करेज, बॉटम से आता है कंट्रोल एंड द मोरालिटी। देखो मोरालिटी का कार्ड आया है व्यूअर्स आपके लिए यहाँ पे, ठीक है। ये पर्सन व्यूअर्स कहीं ना कहीं अपने किए हुए पे शर्मिंदगी महसूस कर रहे हैं, शर्मिंदगी महसूस कर रहे हैं। देखो कितनी बड़ी बात है, इसको लग रहा है कि हाँ इससे गलती हुई है, ये अपनी सिचुएशन को सही से समझ नहीं पाए या फिर अपने मन पे काबू नहीं कर पाए, मन इनका भाग रहा था, ये उसके पीछे पीछे भाग रहे थे, नहीं कंट्रोल कर पाए और अपनी इच्छाओं के पीछे पीछे भागते भागते इन्होंने कहीं ना कहीं बहुत कुछ इन्होंने ख़राब कर लिया। और इसको लेके व्यूअर्स यहाँ पे यहाँ पे आपके पर्सन मुझे कहीं ना कहीं शर्मिंदगी महसूस करते हुए नज़र आ रहे हैं। इनको लग रहा है कि इन्होंने कहीं ना कहीं बहुत गलत किया है, एथिक्स के खिलाफ जाके काम किया है, यानी इनको हो सकता है आप लोग हस्बैंड वाइफ ही हो जैसे कि मुझे एनर्जी मिल रही है, या फिर बहुत ही स्ट्रॉन्ग कपल हो सकते हो, बहुत लॉन्ग टर्म कपल हो सकते हो, ऐसा भी हो सकता है, ठीक है। या फिर कहीं ना कहीं आपके रिलेशनशिप में व्यूअर्स इसने हो सकता है आपके पर्सन ने आपको समवेयर जैसे कि धोखा भी दिया हो, ऐसा हो सकता है यहाँ पे, ठीक है, कि आपके साथ में जुड़ते जुड़ते किसी और राह पर मुड़ गए, किसी और तरीके से चले गए। मे भी हो सकता है बस आपके पर्सन ने आपको बहुत लटकाया हो किसी बात को लेके, मे भी किसी कमिटमेंट को लेके, ठीक है। ये भी हो, जैसे होता है ना कि आप किसी चीज़ को लेके बोल रहे हो यार ये काम कर लो, यार ये काम कर लो, बात कर लो, या फिर इस रिलेशनशिप को लेके कुछ सोच लो, हाँ ठीक है करते हैं करते हैं करते हैं, बाद में करते हैं, बाद में बात करते हैं, अभी अभी टाइम नहीं है, ये सब चीज़ें। या फिर डिसीजन लेने में आपकी तरफ आने में इस पर्सन ने हो सकता है ज़्यादा टाइम लगा लिया हो, क्योंकि ये इतनी हिम्मत या तो नहीं जुटा पाए, टालते रहे कि यार मैं आज बात करूँगा या कल बात करूँगा समवेयर, ठीक है। ऐसा लग रहा है कि वैसे बहुत सारा टाइम निकल गया, बहुत लाइक लंबा टाइम अरसा इस इस टाइम ड्यूरेशन में निकल गया। ये पर्सन व्यूअर्स अपनी स्थिति को बेहतर नहीं कर पाए, लेकिन अब इनको लग रहा है कि यार अभी भी अगर मैंने वर्क नहीं किया, अभी भी अगर मैंने नहीं सोचा, तो सब कुछ हाथ से फिसल जाएगा, क्योंकि इन्होंने एक अच्छी लाइफस्टाइल को व्यूअर्स पा के खोया है। जब इंसान कोई चीज़ पा लेता है ना, एक अचीवमेंट्स पे पहुंच जाता है, तो उसके बाद में उसे खोता तो बहुत दूर दुख होता है, बहुत तकलीफ़ होती है, क्योंकि फिर वो उसी के साथ में हर चीज़ को कंपेयर करता है। तो वही आपके इस रिलेशनशिप में हुआ है। इस पर्सन ने व्यूअर्स पाके खोया है, ठीक है, एक अच्छा पर्सन पाके खोया है। तो इसीलिए व्यूअर्स कहीं ना कहीं इनको लग रहा है कि यार इस रिलेशनशिप में अगर ये समय से रहते अगर काम कर लेते तो आज ये स्थिति इनकी ना होती, और कहीं ना कहीं जो इनके साथ में घटनाएं घट रही हैं, ठीक है, वो भी नहीं हुआ होता। तो उन्होंने अगर सोच समझ कर अगर निर्णय लिए होते अपनी लाइफ में तो आज इनके साथ में ऐसा नहीं हुआ होता। आपको व्यूअर्स ये बहुत ही अच्छी एनर्जी में देख रहे हैं, कैम्पस की एनर्जी में देख रहे हैं, जो बहुत ही अच्छी एनर्जी होती है अगर देखा जाए, just like a mother energy, caring energy, ठीक है। तो आप इनके लिए बहुत एक ऐसे ही पर्सन हो जिसने हमेशा इनकी केयर ही की है, और इनको अपनी लाइफ में व्यूअर्स आपका एक असली कहते हैं ना व्यक्तित्व तो समझ में आ रहा है कि आपकी एक्चुअली में अगर देखा जाए कि आप थे क्या, आपकी वैल्यू समझ में आ रही है। तो ये है व्यूअर्स रीडिंग आपके लिए आपके पर्सन की तरफ से। आई होप आपसे ये रीडिंग रेजोनेट हुई होगी, और अगर व्यूअर्स रीडिंग रेजोनेट हुई है तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। ओके व्यूअर्स, तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट रीडिंग में। Till then take care yourself, God bless you, thank you watching guys, bye bye.